तो हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी लोग? सो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि गाइस आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले the only upcoming bike the only Yamaha XSR के बारे में। जी हाँ गाइस अभी जो yamaha अभी सोच रही कि अपनी गाड़ी जो है XSR को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दे। एंड गाइस ये जो लीक मेरे को बस अभी अभी मिला है yamaha के ऑफिशियल्स की तरफ से नहीं है, ये जो अपडेट मेरे को मिला है तो तभी मैं बना रहा हूँ। कब तक ये गाड़ी लॉन्च होने वाली, क्या इसका प्राइसिंग रहने वाला है एंड हम लोग क्या कुछ इसमें फीचर्स वगैरह मिलने वाले, सबके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई अगर आप लोग चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल भी मत जाओ एंड वीडियो को जो है लाइक और शेयर भी कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ। सो, अगर हम लोग बात करें yamaha XSR की, तो इसका जो अगर हम लोग स्टाइलिंग की बात करें, डिज़ाइन लैंग्वेज की बात करें, तो ये जो एक रेट्रो लुक में गाड़ी है जो कि भाई कम्पीट करेगी जो Royal Enfield Classic 350 and Jawa को, ठीक है, जावा 42 को ये एकदम कम्पीट करने वाली है। हालांकि वो सारे साढ़े तीन सौ सीसी के गाड़ियाँ हैं, लेकिन गाइस ये जो है 155 सीसी के हिसाब से भी तीन सौ साढ़े तीन सौ सीसी को आराम से बीट कर देगी as a retro look bike, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें इसकी पावर की, तो पावर जो है इसमें हम लोगों को आर वन फाइव से भी ज़्यादा मिलने वाली। जी हाँ गाइस, आर वन फाइव में हम लोगों को eighteen point two B H P मिल रहा था पावर, लेकिन जो है इस गाड़ी में हम लोगों को अभी 19.3 बी एच पी का पावर मिलेगा ten thousand R P M and जो टॉर्क है वो हम लोगों को अभी 15 एन एम टॉर्क देखने को मिलेगा। जी हाँ गाइस, इस गाड़ी में हम लोगों को 15 एन एम मतलब कि 14.7 एन एम टॉर्क देखने को मिलेगा, लगभग 15 एन एम टॉर्क यहाँ पे देखने को मिलेगा एट 8500 आर पी एम। गाड़ी में जो है हम लोग को one fifty C five C C का इंजन में देखने को मिलेगा, जैसा कि हम लोगों को R one five V three में या फिर वी फोर में मिलता है, उसी टाइप का सेम इंजन है, लेकिन जो पावर है वो भाई काफ़ी ज़्यादा है, लगभग वन बी एच पी हम लोगों को ज़्यादा मिल रहा है R one five V four से are the only Yamaha X S R में, ठीक है। सो गाड़ी भाई कब तक लॉन्च होगी, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, आप लोग देख रहे हो तो मेरे को कमेंट से बताना कि भाई कौन-कौन जो इस गाड़ी को लेने वाले हो, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें गाड़ी कब तक लॉन्च होगी, तो गाड़ी जो है नेक्स्ट ईयर लॉन्च होगी। जी हाँ गाइस, 2022 में ये गाड़ी लॉन्च होगी। कब तक, तो गाड़ी जो है हम लोगों को मई के महीने में देखने को मिलेगी इंडियन मार्केट में, ठीक है। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में, मतलब कि 6 से 7 महीने और रह गए, ये गाड़ी ज़रूर से ज़रूर लॉन्च होगी। इसमें गाइस हम लोग को यूएसडी सस्पेंशन, सस्पेंशन वगैरह नहीं मिलने वाले, नॉर्मल हम लोग को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही मिलेंगे। रियर में हम लोग एक मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। लेकिन जो सबसे बड़ा जो हाईलाइटिंग फीचर है, फीचर है ना, इसका जो लुक है भाई, ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग दिखने वाली गाड़ी होने वाली है as a retro look. Yamaha recently अपनी जो एफ जेड एक्स को लॉन्च किया था, लेकिन भाई वो बिल्कुल भी नहीं चली, क्योंकि उसका प्राइसिंग जो है उसके हिसाब से, गाड़ी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा हो जा रही है मेरे ख्याल से, ठीक है। इसमें हम लोग को पावर भी बिल्कुल भी सही नहीं मिल रहा है, एफ जेड एस जैसा हम लोग को पावर मिल रहा है। एंड प्राइसिंग भी one lakh forty five thousand के करीब हो चुका है इसका ऑन रोड प्राइस, ठीक है। तो तेरह चौदह बी एच पी का पावर को अगर हम लोग लेंगे डेढ़ लाख के लिए तो बिल्कुल भी वो वर्थ it नहीं है, ठीक है। तो उस हिसाब से, उस हिसाब से गाड़ी जो है बिल्कुल भी सही ढंग से नहीं चली है इंडियन मार्केट में। लेकिन गाइस जो Yamaha X S R one fifty five है वो चलने वाली है, क्योंकि गाइस इसमें जो सबसे हाईलाइटिंग फीचर्स है, इसमें हम लोग एक बड़ा इंजन देखने को मिलेगा जो कि आर वन फाइव जैसा है। एंड जो सबसे और भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें हम लोग को power R one five V four V R one five M से ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उस हिसाब से गाड़ी को काफ़ी लोग पसंद करने वाले हैं। लुक जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, ठीक है। तो इसका जो अगर हम लोग प्राइसिंग, एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करें, one lakh forty five thousand के करीब इसका एक शोरूम प्राइस जाएगा। एंड जो ऑन रोड प्राइस है वन लाख सेवेंटी तक जाएगा, ठीक है। One lakh seventy five, seventy से सिक्सटी फाइव से सेवेंटी थाउजेंड तक मैक्सिमम इसका ऑन रोड प्राइस जाएगा, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा सही है, क्योंकि इस बजट में आप लोगों को इतना अच्छा खासा इंजन देखने को मिलेगा एंड हम लोगों को एक न्यू लुक, न्यू अवतार में एक न्यू गाड़ी देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट में। एंड गाइस गाड़ी जो है मैंने बता दिया है twenty twenty two, twenty twenty two में एक महीने में लॉन्च होने वाली है। सो आप लोग मेरे को कमेंट्स में भाई ये बताना कि कौन-कौन जो इस गाड़ी को ज़्यादा पसंद कर रहे हो, या फिर भाई जो रॉयल एनफील्ड लवर है तो वो भाई रॉयल एनफील्ड लवर ही रहेंगे, ठीक है। कमेंट्स में मेरे को ये ज़रूर बताना। एंड आप सभी से जाने से पहले ये रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल पे अगर आप लोग नए हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन जो है दबा दीजिए एंड वीडियो को जो लाइक और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।